अर्मान रूही अभीरा इन तीनों की जिन्दगी कैसे आपस में टकराईगी वेल दोस्तों स्टाप्लस के मोस्ट पॉपिलर सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है कि कहानी में काफी सारे नए-ने ट्विस्ट एंड टर्स आने वाले हैं जैसा कि आप जानते हैं कि सीरियल में ल पर रूही अभीरा अब दोनों जिठानी देवरानी बनने वाले हैं तो चलिए बताते हैं सीरियल में और क्या क्या होगा वेल जहां आप देख रहे हैं कि रूही अर्मान दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं तो वही रोहित के लिए रिष्टा जो है वो विद्या लेकर करने वाली है रूही के लिए अब यह सारी चीजें हो रहे हैं और इस बार से अभी रूही जो है वह अंजान है लेकिन जल्द ही रूही को पता चल जाएगा कि रोहित के घर वालों ने रिष्टा भीजा है जसके बाद रूही जो है अपने दिल की फीलिंग्स का इजहार कर रहे हैं दिवाली को मनाने में लगा हुआ है क्योंकि उसे पता ही नहीं है कि रूही को मनाता है उससे हर चीज के लिए सौरी बोलता है जिसके बाद आप देख सकते हैं किस तरह से रूही अर्मान दोनों साथ में बहुत सारी फुल जड़ी जो है वह जलाते हैं दिवाली अ पीचे से अभीरा को कर लेता है और उसे अपने घर उठा कर ले जाता है विराप देख सकते हैं कैसे वह के साथ जोड़ जबरदस्ती करने की कोशिश करता है लेकिन तब ही वहां पर पहुंद जाती है अब अक्षरा जो है वो यूवराज की अकल ठीकाने लगाती है और कहत जहां पर इससे पहले हम देखेंगे कि विद्या जो है अपने बेटे रोहित का रिष्टा रूही के लिए लेकर पहुंच जाती है गोएंग का हाउस जहां पर स्वर्णा मनीश दोनों के दोनों है रान हो गए है वहीं पर अब देखा जा सकता है किस तरह से सुलेखा जो है व अपकमिंग ट्राक को लेकर कॉमेंट करके अपनी राय बताईएगा जरूर फिल्हाल इस वीडियो में इतना ही टीवी बॉलिवुड से जुड़ी हुई तमाम अपडेट के लिए जल्दी से हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इस वीडियो को हमारे फेस्ब